आईए अब आप लोगों का concept एक concept एससे चेक करते हैं तो इस question में हमें wavelength निकाल ली है हमें ये given है कि जो particle है हमारा उसका mass 100 gram है और उसकी velocity 100 meter per second है इस question को solve करने के लिए आप वीडियो को pause कीजिए और 2 minute का समय लीजिए चलिए अब हम इसका solution देखते है तो यहाँ पे मुझे wavelength निकाल ली है और मुझे mass और velocity T है तो सीधा सीधा हम दिब्रॉल की equation को use करेंगे lambda is equal to h by mv यहाँ पे मुझे h पता है, m पता है और v पता है तो मैं यहाँ से wavelength को निकाल सकता हूँ तो यह wavelength हमारी कितनी आ रही है 6.626 into 10 की power minus 35 meters तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह wavelength कितनी छोटी है और हमारे पास ऐसी technology है ही नहीं कि हम इस wavelength को detect कर पाए इसलिए heavier masses के लिए हम wavelength detect नहीं कर पाते कि बाए